ये है जाले परखंड के कच्छवा पंचायत के मलिकपूर की मुख्य सडक जो दर्भंगा को मुझफर पूर से भी जोडती है लेकिन तीन दसक बीट गए और आज तक इस सडक की सूध लेने तक कोई नहीं आया गाउंवाले बताते हैं कि करीब 30 साल पहले विधायक अब्दुस सलाम साहब ने इस खरंजे सडक का निर्मान करवाया था और तब से अब तक यह सडक दिन परती दिन जरजर होती जा रही है हर दिन यहां से सैकर लोग आते जाते हैं जिने कठनाईयों का सामना करना पड़ता है लेकिन ना तो विधायक ना ही मुख्या किसी को इस गाउंवाले से मतलब नहीं है जहां पूरी दुनिया डिजिटल यूग में परवेश कर रही है वहीं इस गाउं का भाग इतना खराब है कि यहां से इंटरनेट की बात तो दूर फोन कॉल ही बड़ी बात है किसी को कहीं बात करना हो तो मुख्य चौक तक आना पड़ता है ऐसे में पंचायत चुनाओ नस्दीक है लोगों की मांग है कि जो भी परतियाशी आये पहले इस सड़क के निर्मान का भरोसा दिलवाए मैं मुहम्मद इंबसात आलम और आप देख रहे हैं मिधला लाइव 24 और इस समय हम मौजूद हैं जाले परखंड के कच्वा पंचायत में ये सड़क आप देख रहे हैं विगत 25 से 30 वर्स हो गए लेकिन ना यहां आज तक कोई विधायक इस सड़क को बना पाए ये सड़क बनी थी 25 या 30 वर्स पहले जो इस समय जाले विधान सभा के जो अब जो सलाम सहब विधायक हुआ करते थी उसी समय में ये सड़क बनी थी और तब से लेकर आज तक केवल जो निता हैं जो परतिनीदी हैं केवल आशवाशन देते हैं लोगों को कि ये सड़क बनेगी लोग जब उनका एमर्जेंसी होता है तो लोग अपने जान पर खेल कर इस सड़क से गुजरते हैं ये सड़क आपको छोटी मलिकपूर गाउं है चोटी मलिकपूर से ये सड़क जाती है आगे चलकर बड़ी मलिकपूर गाउं आता है और इतना ही नहीं ये सड़क आपको शाहपूर माधोपूर यानि के जो मुझफरपूर जिला में है वहां भी इस सरक को जोड़ते हैं तो आप देखिए यहां के हालाद दूसरी बात यह है यह तो सरक के हालाद को आप देखी रहे हैं पचीस तरीस वर्सों से इस तरह का हाल है और इस गाओं का बदकिस्मती यह है कि इस गाओं में जो है सो नेटवर्क की समस्या आप देख सकते हैं लोग हमारा हमें भी खुद इस गाओं का पैत्रिक गाओं है मेरा और अच्छे से वाकूफ मेरा एयर टेल का यह मुबाइल है यह इसमें सीम है और एक पॉइंट टावर रहता है टावर की जो समस्या अ साइकल चलती होगी तो कितना परेशानी होता होगा आज तक कोई देखने वाला नहीं है और कुछ नहीं है यहां आज तक जियो का टावर भी लगा था बगल में लेकिन वह भी कभी चालू रहता है कभी बंद रहता आखिर कब तक इस तरह से लोग अपने जान को जोखिम ड तरह को बनाया था था रहे फिर करने वाले हैं अचां आप कहां परोणे नहीं का तक बनाँ पहान हैं बनाएब नजवान आडमी जीओ दो नहीं पड़ा है अच्छा इसके लिए तो आप लोग जो है सो शिकायत होंगे बादा दिकारी से अब भाँ तो कहा चया है बनेगा बनेगा पहर गया भी नहीं सुना जितने के लाद को चया भी नहीं जेखे अवी तक उनको चेहरा भी नहीं तके लुप का उखुए है अच्छा इंव बताइए तो उनको उनसे आप लोगोने मांग किया था जिला बनाएब आए नी आड़ दो बनाएगे अवी तो बनताईए अव जो यानि के लग्षान जो होगा तो फिर आप लोग मतलब के उसनेता को नहीं चुनेंगा? जो बनाएंगे उसको चुनेंगे अच्छा यह बताइए यह जो सरक है यह सरक जो छोटी मलिकपूर से कौन से गाउं को मौड़की मलिकपूर है और उसके आगे यानि के इस रास्ते से लोग चापूर माधौपूर अंगुआ की तरफ जाते जो मुझफरपूर जिला तो अच्छा आपको कोई दिक्कत है इस जो गोद नहीं पन पारा है जीना हराम हो गया जब एमर्जंसी का हालत होता है उसमें क्या करते हैं आप लोग बहुत परसानी से जादे क्या होते हैं